अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त चटनी की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसे बनाना और खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। और ये झटपट से तैयार होने वाली रेसिपी है। चलें जी, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कैरी लेंगे बड़े साइज़ की। मार्केट में कच्चे आम आ चुके हैं। एक साबुत लहसुन लेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज लेंगे। तीन टमाटर ऐड करेंगे मीडियम साइज़ के। ज़्यादा बड़े टमाटर नहीं लेंगे क्योंकि हमने इनको स्टीम करना है। वन टेबल स्पून भर के नमक लेंगे। हाफ़ टी स्पून सफ़ेद ज़ीरा। सब्ज़ धनिया हाफ़ गड्डी लेंगे। छः सब्ज़ मिर्चें लेंगे। पुदीना चार से पाँच डंडियाँ लेंगे और इसकी डंडियाँ रिमूव कर देंगे, पत्ते हम लेंगे। पुदीने को ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे क्योंकि वो कड़वी चटनी हो जाती है ज़्यादा ऐड करने से। ऐसे कि एक स्टिक लेंगे या कोई भी आपके घर में सीख कबाब वाली है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं या ऐसे ही आप चूल्हे पे इसको स्टीम कर लें। प्याज, लहसुन, टमाटर लगाएँगे, मीडियम फ्लेम रखेंगे हम। दस से पंद्रह मिनट लगे थे मुझे ये स्टीम करने में। इसको मीडियम फ्लेम पे हमने करना है, दम वाली आग पे। ये देखें जी, इस तरह साइड चेंज करते रहेंगे हम। ये देखें जी, इस फॉर्म में होना चाहिए लहसुन, टमाटर और प्याज। इन तीनों चीज़ों को हमने स्टीम करना है और आराम से इनके छिलके रिमूव कर देने हैं। आप इसको पानी में भी डीप करके इसकी स्किन को रिमूव कर सकते हैं। ये चटनी बहुत ही मज़े की बनती है। एक स्टिक चॉपर मशीन लेंगे या स्टिक ब्लेंडर की मदद से भी हम इसको पीस सकते हैं। मिनी चॉपर मशीन है मेरे पास, इसमें मैं थोड़ी थोड़ी चीज़ें करके डालती जाऊंगी और इसको मोटा पीसना है, फ़ाइन बिल्कुल नहीं करना। चटनी हमारी फ़ाइन नहीं होगी, थोड़ी सी दड़बड़ मोटी मोटी थोड़ी सी ना खाने के साथ, दाल चावलों के साथ खाएं, मज़ा आए, पुलाव के साथ खाएं। ये चटनी बहुत ही पुलाव बिरयानी वगैरह के साथ यूज़ होती है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, नमक और ज़ीरा डाल के हम इसको चॉप करेंगे मोटा मोटा। आप इसको चॉपर मशीन में भी कर सकते हैं और अगर चॉपर मशीन नहीं है तो आप इसको सिंपल सादा तरीके से कुंडी डंडा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हाथ वाले से तरीके से भी कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त चटनी ये तैयार होती है। ये देखें जो बाकी चीज़ें हैं मैं इसको भी डाल दूँगी और अच्छी तरह से इसको चॉप कर लूँगी। आप इस चटनी को बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं।
सब्ज़ धनिया पुदीने को अच्छी तरह से धो लें, इसमें बहुत मट्टी होती है। ये देखें जी, अब मैं इसको एक बार फिर चॉप करूँगी। चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। जो मेरे चैनल पे न्यू हो, मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। लाइक और शेयरिंग आपने ज़रूर करनी है। नई वीडियो के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।